तो पिछले एपिसोड में गुमैन ने सीमा चेंगटियान को हरा दिया था, जिसके बाद हम देखते हैं कि सभी इस बात से काफी खुश हो गए थे। और फिर यो यो गुमैन से कहता है कि तुमने तो वहाँ पर कमाल कर दिया, क्योंकि तुम अकेले ही पांच लोगों के ऊपर भारी पड़ रहे थे और आखिरकार तुमने उन सबको हरा भी दिया। लेकिन तभी इसी बीच नोनगू भी यहाँ पर आ जाती है और फिर योयो से कहती है कि पहले तो तुम ऐसी बातें नहीं कर रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर तुम इसके सामने ऐसी बातें कैसे करने लगे। तब इसकी ऐसी बात सुनकर योयो थोड़ा सा परेशान हो जाता है और उससे कहता है कि आखिर तुम कहना क्या चाहती हो, और अगर तुम्हें लगता है कि मुझे गुमैन से जलन हो रही है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं है जिसे कि गुमैन से जलन ना हो रही हो। तब इसकी ऐसी बात सुनकर बुफान भी हंसने लगता है। वहीं लियूसियान सिंगुन से कहती है कि गुमैन तुम्हारा सर्वेंट बनकर रहना चाहता है, लेकिन तुम इसके लिए एग्री कैसे हो गए। तब इस पर सिंगुन उससे कहता है कि गुमैन ऐसा ही चाहता था और इसके अलावा अब तो तुम टियान बैन में एंटर कर गई हो, इसीलिए अगर तुम चाहो तो वहाँ से विड्रॉ कर सकती हो, नहीं तो फिर तुम उसे ऐसा ही रहने दो। लेकिन तभी गुमैन खुद इसके बारे में सबके सामने अनाउंस कर देता है और फिर कहता है कि आज से मैं टीम से रिजाइन करता हूँ, क्योंकि मैं अब अपने बॉस का रॉयल सर्वेंट बनकर रहना चाहता हूँ। लेकिन इस पर सिंगुन उससे कहता है कि भले ही तुम खुद को मेरा रॉयल सर्वेंट समझते हो, जबकि असल में इसके पहले तुम मेरे सबसे अच्छे साथी हो और इसीलिए जब तक तुम अपने पूरे दिल से मेरे साथ में रहना चाहते हो तब तक मैं तुम्हें मार्शल आर्ट के टॉप लेवल तक पहुंचाने की अपनी पूरी कोशिश करूंगा। जिसके बाद ऐसी बात सुनकर गुमैन यहाँ से खुश होते हुए चला जाता है। लेकिन सिंगुन अब अपने भी प्रैक्टिस के ऊपर ध्यान देना चाहता था, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा है कि कोई इनविजिबल चीज उसे आगे की तरफ धक्का दे रही है और इसीलिए वो इसके बारे में पता लगाना चाहता है कि आखिरकार ये है क्या। अब इसके बारे में बात करने के लिए वो उस ओल्ड मैन के पास में आ गया था, जिसे कि कुछ समय पहले इसने अपने ट्यूटर के रूप में हायर किया था। वो इसे देखते ही कहता है कि मैं अब तुम्हारे साथ में जाने के लिए रेडी हूँ। तब इसकी बात सुनकर सिंगुन उससे पूछता है कि आखिरकार हम जा कहाँ पर रहे हैं और वहाँ पर मैं किस चीज के बारे में प्रैक्टिस करने वाला हूँ और क्या इसके लिए मुझे कोई तैयारी भी करनी है। तब इस पर ओल्ड मैन कहता है कि सबसे पहले हमें वाइंडलेस एबिस में जाना होगा, जहाँ पर कोई भी एयर यानी कि हवा नहीं है, और फिर उसके बाद वहाँ पर जो भी करना है उसकी जिम्मेदारी मेरी होगी। लेकिन उसकी यह बात सिंगुन के समझ में नहीं आती, इसीलिए वो उससे पूछता है कि आप तो वाइंडलेस एबिस में जाना चाहते हैं, जिसका मतलब है कि वहाँ पर कोई भी एयर नहीं होगा, लेकिन फिर उसके बाद मैं वहाँ पर विंड स्वॉर्ड को प्रैक्टिस कैसे करूंगा। तब इस पर ओल्ड मैन उससे कहता है कि अगर तुम चलना ही नहीं जानोगे तो फिर तुम दौड़ने के बारे में कैसे सोच सकते हो, इसीलिए अगर तुम स्वॉर्ड के हार्ट के बारे में नहीं समझ पाते हो तो फिर ऐसे कैसे पॉसिबल है कि तुम स्वॉर्ड के असली मतलब को समझ पाओगे। लेकिन इस पर सिंगुन कहता है किसने कहा कि मैं स्वॉर्ड के हार्ट के बारे में नहीं समझता, और फिर इसके बाद वो इसके बारे में कुछ बोलने वाला होता है, लेकिन तभी ओल्ड मैन उसे रोकते हुए कहता है मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास में स्वॉर्ड हार्ट है, लेकिन यह चीज असल में विंड की हार्ट नहीं है, और इसके अलावा तुम तो यह भी नहीं जानते कि आखिरकार विंड होता क्या है। तब इसके बारे में सुनकर सिंगुन भी कहता है कि हाँ, आपने इसके बारे में बिल्कुल सही कहा, क्योंकि मैं सच में नहीं जानता कि आखिरकार ये विंड है क्या। जिसके बाद ओल्ड मैन कहता है कि तुम अपने हार्ट से विंड को कंट्रोल करो और फिर विंड का यूज करके तुम स्वॉर्ड को कंट्रोल करो, क्योंकि केवल इसी तरीके से तुम विंड के हार्ट को समझ पाओगे, और इसीलिए इसके लिए तुम्हें विंडलेस एबिस में जाना होगा।
जो कि अर्थ के सबसे डीप हिस्से में लोकेटेड है। फिर वो आगे कहता है, ऐसा माना जाता है कि वहाँ पर कोई भी एयर नहीं है और अगर तुम विंड के असली मतलब के बारे में समझना चाहते हो तो फिर इसके लिए तुम्हें वहाँ पर जाना ही होगा। तब इसकी बात सुनकर सिंगजुन भी वहाँ पर जाने के लिए रेडी हो गया था और वो ओल्ड मैन से कहता है, अगर ऐसी बात है तो हम यहाँ पर किस लिए वेट कर रहे हैं, क्योंकि हमें तो वहाँ पर तुरंत ही चल देना चाहिए। तब इस पर ओल्ड मैन कहता है कि वहाँ पर जाने में कम से कम छह महीने का टाइम लगेगा, इसीलिए इसके लिए सबसे पहले हमें तैयारी करनी होगी, क्योंकि इतने समय के लिए हमें अपने पास में खाने का सामान भी ले जाना होगा। जिसके बाद सिंगजुन कहता है कि फिर तो हमें तुरंत ही मार्केट में जाना चाहिए ताकि हम इसके लिए जरूरत की सारी चीजें ले सके। इसके बाद हम देखते हैं कि वे दोनों गुमैन को अपने साथ लेकर यहाँ से निकल गए थे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ लियूसियान भी सिंगजुन के बारे में ही सोच रही थी और कहती है, मैं उम्मीद करती हूँ कि अगली बार जब हम एक दूसरे से मिलेंगे तब उस वक्त भी मैं तुम्हें याद रख पाऊँ। वहीं उधर ओल्ड मैन सिंगजुन से कहता है कि विंडले से भी सबसे डीप अंडरग्राउंड में है, जहाँ पर जाने के लिए हमें बहुत सारे केव्स और पैसेज का यूज करना होगा और ऐसा कहा जाता है कि उनके अंदर बहुत सारे जायंट क्रिएचर्स हैं। तब इसकी बात सुनकर सिंगजुन पूछता है कि किस तरह के क्रिएचर, जिसके बाद ओल्ड मैन कहता है कि वे एक तरह के स्पेशल क्रिएचर्स हैं क्योंकि वे अंडरग्राउंड में ही ट्रेवल करते रहते हैं और इसी के साथ साथ वे बहुत पावरफुल भी होते हैं। लेकिन असल में उनमें से सबसे कॉमन क्रिएचर के पास में यिन यांग रिल्म वाले वॉरियर के जैसी पावर होती है, जबकि उसमें से जो सबसे ताकतवर होता है वह तो मार्शल एम्परर के रिल्म में भी होता है। लेकिन इसके बाद भी सिंगजुन को इसके बारे में ज्यादा चिंता नहीं होती और वो केवल किसी तरह से वहाँ पर जाना चाहता है। अब इसके कुछ टाइम के बाद वे किसी जगह पर आ गए थे जहाँ पर ओल्ड मैन सिंगजुन के कैरेज की तारीफ कर रहा था क्योंकि उसमें इसे बहुत ही कंफर्ट फील हो रहा था। लेकिन इसके बाद वो सिंगजुन से कहता है कि पूरे दिन ट्रेवल करके मैं थक गया हूँ, इसीलिए विंडले सेबिस के बारे में अब तुम्हें खुद ही पता लगाना होगा और तब तक मैं यहाँ पर कुछ देर के लिए आराम कर लेता हूँ। लेकिन इसी के साथ वो इनसे कहता है कि मेरे लिए वाइन्स की कुछ बोतल जरूर ले लेना। इसके बाद हम देखते हैं कि सिंगजुन गुमैन के साथ में एक बार के पास में आता है ताकि वो यहाँ से विंडले सेबिस के बारे में पता लगा सके। लेकिन अंदर जाने के बाद सिंगजुन देखता है कि यहाँ की कंडीशन तो उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि कोई भी यहाँ पर ग्रुप में नहीं बैठा हुआ था। तब इस पर गुमैन उसे बताता है कि ये सारी जगह फाइव एम्परर्स के प्रोटेक्शन में है, इसीलिए हम सभी एक साथ मिलकर मॉन्स्टर और डीमंस का सामना करते हैं। लेकिन असल में फाइव एम्परर्स को अपने अपने पावर के बारे में चिंता होती है और इसीलिए यहाँ के अलग अलग जगहों को फाइव एम्परर्स कंट्रोल करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि गुमैन इसे इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बताता है, जिसके बारे में जानकर सिंगजुन कहता है कि इंसानों के सामने इतनी बड़ी मुसीबत है, लेकिन इसके बाद भी वे केवल अपने अपने इंटरनल अफेयर के बारे में चिंता कर रहे हैं, जो कि सच में बहुत ही स्टूपिड है। अब इसी बात से गुस्सा होकर वो गुमैन के साथ में यहाँ से निकल गया था और फिर वे किसी तरह से आगे बढ़ते हुए गुफा के अंदर आ गए थे। तभी इनको देख वहाँ के दो लोग आपस में बात करने लगते हैं कि वे तो केवल तीन लोग हैं, लेकिन इसके बाद भी वे एबिस कैनन में एंटर करना चाहते हैं, जिस बात से ऐसा लगता है कि वे तो अपने मौत की तलाश में हैं, क्योंकि असल में वहाँ पर तो बहुत सारे जायंट क्रिएचर्स हैं जो कि इनको जिंदा ही निगल जाएंगे। लेकिन अगर इनको क्रिएचर के अटैक से बचना है तो इनको एम्परर जुन को बुलाना होगा, लेकिन मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि ऐसा पॉसिबल है। तब इस पर दूसरा आदमी कहता है कि हम तो उनको केवल बेस्ट ऑफ लक ही विश कर सकते हैं और इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है।